Hello everyone, welcome to our channel Vidya's Masti ki Pathshala. तो आज हम क्या शुरू करने जा रहे हैं, हम स्टैंडर्ड 10 का मैथमेटिक्स पार्ट 1 शुरू करने जा रहे हैं और इस पार्ट 1 को हम algebra भी कहते हैं क्योंकि यहाँ पर बहुत मैथमेटिकल टर्म यूज़ होती है, जैसे कि वेरिएबल्स वगैरह यूज़ होते हैं, वेरिएबल्स, कोएफिशिएंट। सो आज से हम linear equation in two variables ये चैप्टर शुरू करेंगे और ये चैप्टर हमने 9th स्टैंडर्ड में भी पढ़ा है, तो आपको थोड़ी बहुत आइडिया इसकी होगी। So let's start the basic of this chapter. So आपके बुक में क्या दिया है, methods of solving linear equation by graphical method and Cramer's rule. Okay, then equation that can be form, uh, formed in transform in linear equation in two variables and application of simultaneous equation. ये तीनों पार्ट हम देखेंगे इस लेसन में। सबसे पहले हम linear equation in two variables इसका हम रिकॉल कर लेते हैं क्योंकि हमने ये 9th स्टैंडर्ड में पढ़ा है। So what is mean by a x plus b y plus c, a x plus b y plus c, इस फॉर्म में अगर कोई इक्वेशन होता है तो वो होता है हमारा linear equation in two variables. क्या है हमारा form, a x plus b y plus c is equals to zero. इसमें जो ये ए होता है, बी और ये जो सी होता है ये कोएफिशिएंट होता है। क्या होता है, कोएफिशिएंट। कोएफिशिएंट मतलब होता है जो नंबर्स रखते हैं हम लोग, क्या रखते हैं, ए बी सी हम लोग नंबर्स रखते हैं, 1 2 3 ऐसा कुछ भी हो सकता है, ठीक है। और वहीं पर एक्स और वाई ये हमारे क्या है, वेरिएबल्स। क्या है, वेरिएबल्स। वेरिएबल्स सिर्फ दो ही है, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, linear equation in two variables. Okay, और इसमें लिखा गया है कि ए बी सी ये रियल नंबर होने चाहिए और ए बी ये कभी भी ज़ीरो नहीं होने चाहिए, वो भी एक साथ। एक ज़ीरो होगा तो दूसरा नहीं होना चाहिए, दूसरा होगा तो पहला नहीं होना चाहिए, दोनों एक साथ नहीं हो सकते। ओके, सो यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया है, three x minus four y plus twelve is equals to zero. This is general form of equation, equation, uh, three x is equals to four y minus twelve, ये हमारा एक general form है। अब हम इसमें कुछ एग्जाम्पल्स भी देख लेते हैं। देखो जैसे आपके बुक में दिया है फोर एम, जैसे आपकी बुक में भी दिया है four m plus three n is equals to twelve. So ये क्या है, देखो फोर एम एक ए एक्स के फॉर्म में है, वैसे ही थ्री एन हमारा बी एक्स के फॉर्म में है और सी इसको हमने इज इक्वल्स टू के बाद में लिखा है। अगर हम इस फॉर्म को four m plus three n is equals to plus is equal plus twelve है तो हम इस साइड लेके आएंगे तो क्या होगा, माइनस ट्वेल्व, तो ये आ गया इस फॉर्म में, बराबर है। So this is yes, okay, this is in two variables, ठीक है, Linear equation. उसके बाद क्या है, देखो मैं यहाँ पर स्पेस बना लेती हूँ।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, three x square minus seven y is equals to sixteen, बराबर है। तो इस सिक्सटीन को हम इस साइड लेके जा सकते हैं, तो क्या होगा, three x square minus seven y minus sixteen is equals to zero. तो देखो ये a x plus b y plus c, ठीक है। तो यहाँ पर ए की वैल्यू क्या है, थ्री है, बी की वैल्यू होगी माइनस सेवन, क्योंकि हमारे फॉर्मूले में क्या है, प्लस बी चाहिए, यहाँ पर प्लस बी की जगह क्या है, minus. Okay, then c is equals to क्या है, प्लस सी होना चाहिए, पर हमारे पास माइनस सिक्सटीन है, सो हमारे वैल्यू होगी माइनस सिक्सटीन। समझ में आ गया। सो ये भी एक वेरिएबल है, मतलब यस। देन आता है हमारा थर्ड, थर्ड में देखो root two x root five y and root is equals to sixteen. अब देखो जब हम इसको root two x plus sorry minus root five y और इस इक्वल्स टू के बाद सिक्सटीन को इस साइड लेके आएंगे, सो ज़ीरो। ओके, बट यहाँ पर हमें क्या बोला है, A B C are real numbers. Sixteen तो रियल नंबर है, पर ये जो root two and root five है ये हमारे कौन से नंबर है, ये हमारे इरेशनल नंबर है। कौन से, irrational. So this is, this is not an linear equation, this is sorry ये वाला है, ये वाला नहीं है, ठीक है। थर्ड, अब फोर्थ देख लो। फोर्थ में क्या बोला है, देखो फोर्थ में बोला है zero, zero x plus six y minus three. देखो हमने क्या बोला था, थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा था कि आ, हमारा एक टाइम एक एक वेरिएबल ज़ीरो हो सकता है, मतलब ए और बी दोनों एक साथ ज़ीरो नहीं हो सकते, या तो हम ए को ज़ीरो कर सकते हैं या तो हम बी को ज़ीरो कर सकते हैं। तो हमारे इस फोर्थ इक्वेशन में क्या लिखा है, ज़ीरो ए का ए को ज़ीरो लिखा है, लेकिन बी तो है ना बराबर, सो ये भी हमारा होगा। मतलब देखो zero x plus six y minus three, ये है हमारे फॉर्म में, ए को हमने ज़ीरो रख दिया और बाकी ये बी को सिक्स है एंड सी हमारा माइनस थ्री है। Okay, so this is also and two linear equation in two variables. Then next, next क्या है हमारा zero point three. Okay, zero point three is a number and then zero point three x plus zero y minus thirty six. Okay, यहाँ पर हमारा पहले ज़ीरो था ए और यहाँ पर ज़ीरो बी है, बराबर है। तो एक टाइम एक ज़ीरो हो सकता है लेकिन दोनों नहीं हो सकते, बराबर है। सो ये भी एक Linear equation है। उसके बाद क्या है, four by x plus five by y is equals to four, बराबर है। तो यहाँ पर हमारी, आ, हमारी एक्स और वाई की वैल्यू क्या है देख लो एक बार। एक एक्स की वैल्यू है, अगर हम इसको रिवर्स मैनर में लिखें तो हमारा क्या होगा, x by four plus five y by five is equals to one by four, ये आंसर आएगा। और ये हमारे रियल नंबर्स होते हैं, one by four, then y is equals to a is equals to one by four आया, बी इज इक्वल्स टू हमारा क्या आएगा, वन बाय फाइव आएगा। तो ये भी एक लीनियर वेरिएबल होगा। ओके, देन लास्ट देख लो एक बार, लास्ट प्रॉब्लम क्या बोलता है देख लो, एग्जाम्पल लास्ट वाला, लास्ट वाला हमारा एग्जाम्पल बोलता है four x y, four x y minus five y minus eight is equals to zero, बराबर है, ये ठीक है। पर यहाँ पर हमें दोनों टर्म दी है, एक्स और वाई दोनों टर्म्स दी है, लेकिन हमारे इक्वेशन में क्या है, इक्वेशन में सिर्फ हमें एक ही दिया है, ए एक्स, ए के साथ सिर्फ एक्स होना चाहिए और बी के साथ सिर्फ वाई होना चाहिए, तो हमारा ये इक्वेशन नहीं आएगा। समझ में आया इतना? नेक्स्ट, अब इसके आगे क्या है देख लो। कि आगे हम देखते हैं simultaneous equation. जो simultaneous equation को आपके बुक में जो सॉल्व एग्जाम्पल दिए है, मैंने वो उसको सॉल्व नहीं किया, डायरेक्ट यहाँ पर आ, मैंने आपको समझा रही हूँ। ओके, मैं एक्सरसाइज में सारे प्रॉब्लम्स आपको सॉल्व करके दिखा दूंगी, तो यहाँ पर मैं सिर्फ समझा रही हूँ। तो फर्स्ट एग्जाम्पल क्या दिया है, five x, five x minus five x minus three y is equals to eight and three x plus y is equals to two. तो इन, इन दो इक्वेशन को हम दो इक्वेशन के नाम दे देंगे। अभी हमें क्या करना होता है, एक हमारे पास दो मेथड है इसको सॉल्व करने के लिए। एक बार हम मेथड देखेंगे उसमें एक्स और वाई निकालेंगे और दूसरी मेथड में हम एक्स और वाई ही निकालेंगे, लेकिन दूसरी मेथड है उसकी। सो फर्स्ट मेथड में हम क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर फर्स्ट को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे। यहाँ पर हमने क्या किया है, इक्वेशन टू को, वन को थ्री से मल्टीप्लाई किया। सो देखो, अगर हमने multiplying both side of equation two को हमने थ्री से मल्टीप्लाई किया। सो देखो फर्स्ट इक्वेशन को हमने जैसे तैसे लिखा है और मल्टीप्लाई सेकेंड इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई किया, यहाँ पर थ्री से मल्टीप्लाई किया। तो so three into three nine x plus three into y three y और थ्री इंटू टू सिक्स बराबर है। ये हमने ऐसा क्यों किया, क्योंकि हमें x की वैल्यू निकालनी पड़ेगी और y की, और x और y की वैल्यू हम कैसे निकाल सकते हैं simultaneous equation में। हमें ये दो इक्वेशन को, ये दो इक्वेशन में से हमें एक वैल्यू x या y की एक वैल्यू को हमें कट करना पड़ता है और उससे हमें दूसरे की वैल्यू मिल जाती है, ठीक है। तो हमें यहाँ पर उस कट करने के लिए, एक वैल्यू को कट करने के लिए हमें क्या करना होता है, सबसे पहले हमें करना होता है इसका काम कि x या तो y दोनों ये वैल्यू या तो एक्स एक्स की या तो वाई वाई की, हमें ये वैल्यू इक्वल करनी होती है, ठीक है। अगर हमारे पास फाइव एक्स और यहाँ पर भी फाइव एक्स होता तो हम ये मल्टीप्लाई नहीं करते, लेकिन यहाँ पर थ्री एक्स है इसलिए हम इसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो देखो अभी यहाँ पर थ्री वाई है और यहाँ पर वाई है, तो हमने यहाँ पर थ्री वाई किया मल्टीप्लाई करके, बराबर है। अब हम क्या करेंगे, अब हम सीधा सीधा इसको ऐड कर देंगे। क्यों ऐड करेंगे, यहाँ पर हम सब्ट्रैक्ट भी कर सकते हैं, लेकिन सब्ट्रैक्ट कब करने करते हैं, जब हमें इन दोनों टर्म को कैंसिल करना हो और दोनों को प्लस प्लस हो। मतलब यहाँ पर जो आपको जो साइन दिख रहा है वो देखो, एक माइनस है एक प्लस है, तो एक अगर माइनस होगा और एक प्लस होगा तो वो अपने आप कैंसिल हो जाएगा। लेकिन अगर वो भी, ये भी प्लस थ्री होता और नीचे वाला भी प्लस थ्री होता, ये भी प्लस थ्री और ये भी प्लस थ्री होता तो वो कैंसिल नहीं हो पाता। तो वैसे वाली केस में हम लोग माइनस लेते, वहाँ पर सब्ट्रैक्ट करते और सब्ट्रैक्ट करके ये प्लस का साइन माइनस में चेंज होता था। लेकिन अभी हमारे पास प्लस माइनस दोनों है, इसलिए हम क्या कर रहे हैं, देखो नाइन एक्स प्लस इसको हम दोनों इक्वेशन को ऐड कर रहे हैं, मतलब five x minus three y is equals to eight and nine x plus three y is equals to six. तो अभी क्या करेंगे, देखो minus three y plus three y cancel हो जाएगा एंड और ये एक्स एक्स की टर्म है, so nine plus five fourteen, fourteen x और eight plus six fourteen. Okay, so x is equals to ये क्या आया, fourteen x is equals to fourteen आया। हमें एक्स निकालनी है तो एक्स इज इक्वल्स टू ये फोर्टीन इसके डिवाइड में आ जाएगा, ये मल्टीप्लाई में होने के कारण, सो फोर्टीन बाय फोर्टीन, देखो fourteen by fourteen, fourteen one ज़ा fourteen, so x is equals to हमारा आंसर क्या आया, एक्स इज इक्वल्स टू हमारा आंसर आया वन। ओके, क्या क्या आया वन, देख रहे हो ये आप लोग, एक्स इज इक्वल्स टू ये देखो वन, समझ में आया। देन अभी हमारे पास एक वैल्यू आ गई है, वन की वैल्यू आ गई एक्स इज इक्वल्स टू, तो अभी हम इसमें से इन दोनों में से या इन दोनों में से कोई भी एक इक्वेशन उठा सकते हैं और उसमें हम लोग x की वैल्यू वन पुट कर देंगे। तो अभी हमने क्या किया, substituting equation x is equals to one in equation two, two में हम लोग ये जो टू इक्वेशन नंबर है उसमें हम लोग x पुट कर देंगे। तो देखो ज़रा, देखो मैं यहाँ पर दिखाती हूँ आप लोगों को, ये इक्वेशन है हमारा second. So three into x, x की वैल्यू कितनी रखनी है one, so three into one three बराबर है three into one three plus y जैसे तैसे लिखेंगे और टू भी जैसे तैसे लिखेंगे। सो क्या हुआ, three into one three plus y is equals to two. अब y निकालना है हमें, क्या निकालना है y, तो हम उसको सॉल्व करेंगे, बराबर है क्या है थ्री, ये है देखो three plus y is equals to two, y निकालना है और ये एडिशन में है। So y is equals to क्या आएगा, y is equals to हमारा क्या आएगा टू माइनस थ्री, ये इधर जाएगा बराबर है, सो माइनस होगा उसके। देन हम टू अगर टू में से माइनस थ्री गया सो क्या मिलेगा हमें, y is equals to minus one मिलेगा। क्यों, क्योंकि थ्री इज ये बिगर नंबर है, सो बिगर में से टू गया सो वन आएगा। और जो भी जिस भी नंबर को बड़ी वाली बड़ी वाली नंबर को जो भी साइन होती है वही साइन यहाँ पर आता है। ओके, और यहाँ पर बड़ी वाली नंबर कौन सा है थ्री, तो थ्री के सामने कौन सा साइन है माइनस, तो ये y is equals to क्या आएगा माइनस वन। समझ में आया? सो, हमारे कोऑर्डिनेट हमें मिल गए x is equals to one, y is equals to minus one. So देखो solution is x is equals to one, y is equals to minus one, so x comma y is equals to one minus one. समझा इतना?
इसकी एक और मेथड है, अगर आपको ये मेथड हार्ड जा रही है तो ये मेथड आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। आपको जो अच्छा लगे वो, पर मेरे हिसाब से अगर आप लोग कभी भी सॉल्व करो तो ये जो फर्स्ट मेथड बताई मैंने वही करो, क्योंकि कभी-कभी ये मेथड करने में थोड़ा ज़्यादा तकलीफ़ होती है, तब हमें थोड़ा ज़्यादा हार्ड हो सकता है इससे। तो कभी भी करो तो ये मेथड अप्लाई करो, ये इजी है समझने के लिए, ओके। लेकिन मैं आपको फिर भी बुक में है तो ये भी बता देती हूँ। देखो क्या किया, दो इक्वेशन लिए, हमारे जो गिवन इक्वेशन है वो इक्वेशन वन एंड टू, then हमने क्या किया, या इन दो में से एक इक्वेशन को हमने निकाला और उसमें या तो x की वैल्यू फाइंड की या तो y की वैल्यू फाइंड की। कैसे कि हमने देखो यहाँ पर भी हमने एक्स वाई की फाइंड की थी, लेकिन उसमें एडिशन या सब्ट्रैक्शन किया था। यहाँ पर किया क्या किया, let us write value of y in terms of x। एक y की टर्म, y को हमने x की टर्म में लिखा। कैसे, ये देखो हमने टू सेकेंड इक्वेशन लिया, सो यहाँ पर क्या है three x plus y is equals to two. अगर हमें किसी ने बोला इसमें से y की वैल्यू निकालो तो क्या करेंगे, y को वैसे के वैसे रखेंगे इज इक्वल्स टू टू। ये जो थ्री एक्स दिया है वो थ्री एक्स हम इस साइड लेके जाएंगे, बराबर है, तो थ्री एक्स इस साइड जाएंगे तो क्या होगा माइनस थ्री एक्स, क्योंकि यहाँ पर पॉजिटिव है तो इस साइड में आएगा तो क्या होगा minus three x. So y की वैल्यू हमें मिल गई, y की वैल्यू हमें क्या मिल गई, y is equals to, ये देखो y is equals to क्या मिल गई टू माइनस थ्री एक्स, बराबर है। अभी हम ये डायरेक्ट मिल गया हमें, अभी ये वाली वैल्यू हम लोग किसी भी एक इक्वेशन में पुट कर देंगे, जैसे कि हमने फर्स्ट इक्वेशन अभी लिया, सो हमने फर्स्ट इक्वेशन का आया है five x minus three y is equals to eight, बराबर है, इतना समझ लिए। अभी हमें y की वैल्यू हमारे पास है तो क्या लिखेंगे, फाइव एक्स वैसे की वैसे लिखेंगे माइनस थ्री, थ्री हमारा कोएफिशिएंट है तो हम लोग लिखेंगे ब्रैकेट में क्या लिखेंगे, y का वैल्यू क्या लिखेंगे two x minus three x, बराबर है। तो अभी फाइव एक्स जैसे तैसे लिखेंगे, उसके बाद माइनस थ्री इंटू टू, देखो यहाँ पर हम लोग फिर से मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री से टू में मल्टीप्लाई करेंगे, बराबर है। सो ये देखो ये ऐसा ब्रैकेट है ना, two x minus three x, three x, तो क्या होगा थ्री से पहले टू को मल्टीप्लाई होगा, फिर थ्री इंटू थ्री एक्स को मल्टीप्लाई होगा, बराबर है कि नहीं। So three into two six plus यहाँ पर माइनस इंटू माइनस, यहाँ क्योंकि यहाँ माइनस थ्री है, थ्री के सामने क्या है माइनस थ्री है, so minus three into minus three minus minus plus minus minus, जब भी मल्टीप्लाई होता है इन दोनों में सो माइनस माइनस होता है हमेशा प्लस, ये याद रखना, ओके।
तो five x minus into minus three x into two minus six और minus three into minus three x plus nine x बराबर है eight is equals to eight. Then five x और नाइन एक्स सेम है, एक्स एक्स की टर्म है तो हम इसकी एडिशन कर लेंगे। Then nine x plus five x fourteen x बराबर है एंड माइनस सिक्स जैसे तैसे लिखेंगे इज इक्वल्स टू एट, ठीक है। अभी हमें क्या मिला, fourteen x minus six is equals to eight. तो अभी ये देखो एट और सिक्स का कैलकुलेशन हो सकता है, तो फोर्टीन एक्स एट ये माइनस में है सिक्स है तो ये इस साइड जाएगा तो क्या होगा, पॉजिटिव सिक्स, क्या होगा, positive six. So fourteen x is equals to eight plus six कितना होता है, फोर्टीन बराबर है। Then x is equals to ये फोर्टीन मल्टीप्लिकेशन में है तो इसके नीचे आएगा तो क्या होगा, डिवीजन में, बराबर है fourteen by fourteen. So x is equals to fourteen one ज़ा fourteen, so x is equals to कितना मिला, वन मिल गया। तो समझ में आ गया ये। इसके लिए मैं एक आपको और एक शॉर्ट ट्रिक बताऊंगी कि आपको साइन कैसे लक्ष्य याद रखने हैं, साइन को कैसे याद करना है, मतलब मल्टीप्लिकेशन में माइनस माइनस का क्या होता है, वही एडिशन में माइनस माइनस का क्या होता है, साइन कौन सा आता है, कौन से नंबर के सामने हम कौन सा साइन लगे, बिकॉज इसमें साइन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हमारा एक भी साइन इसमें गलत हुआ तो हमारा पूरा का पूरा प्रॉब्लम्स हमारा ये गलत होगा और ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आसान है, तो इस पर हम लोग मार्क्स नहीं गंवा सकते, ठीक है। समझ रहे हो इस बात को? आपको बहुत केयरफुली इसके साइंस को लिखना होगा। क्यों लिखना होगा? क्योंकि अगर हम लोग इसका एक भी साइन भूल जाएंगे तो हमारे सारे इक्वेशन के कैलकुलेशन ही गलत हो जाएंगे। तो अगर वह वो होगा तो हमारा x की वैल्यू भी नहीं आएगी, ना ही y की वैल्यू आएगी, बराबर है। तो अभी इस प्रॉब्लम में हमने क्या किया, y की वैल्यू निकाली थी। यहाँ पर देखो two x minus three three x बराबर है। सो अभी हमारे पास x की वैल्यू आ गई। सो हम क्या करेंगे, y में पुट कर देंगे two x minus three x बराबर है टू माइनस थ्री, एक्स की वैल्यू वन। सो क्या मिली, two minus three is equals to minus one बराबर है। देखो इस प्रॉब्लम से भी हमने किया तो, तो x is equals to one आया था और y is equals to y minus one आया था, इससे भी y is equals to minus one आया। सो देखो सेम ही है, आंसर सेम ही मिलता है। मैं इसकी एक और ट्रिक बताती हूँ कि हमारे ये जो हमने आंसर निकाले ये करेक्ट है कि नहीं है, ये भी हम लोग चेक कर लेंगे। So y y is equals to two minus three x है, बराबर है, हमने पुट किया y is equals to minus one आया। सो हमारे x is equals to one, y is equals to minus is the solution, ठीक है। अभी मैं आप लोगों को एक ट्रिक बताती हूँ, देखो कैसे। अभी अगर हमारा वैल्यू क्या निकल में आई, x is equals to one and y is equals to minus one, ये सही है क्या नहीं? अगर हमें ये चेक करना है तो हम क्या करेंगे, ये जो गिवन इक्वेशन है हमारे पास, ये जो गिवन इक्वेशन दिया है, ये इस गिवन इक्वेशन को हम दोनों में से, इस गिवन इक्वेशन दोनों में से एक इक्वेशन कंसिडर करेंगे। क्या है समझा, अगर हमने five x minus three y is equals to eight consider किया तो हमें क्या मिलेगा, फाइव एक्स की वैल्यू हम लोगों ने क्या निकाली, वन, बराबर है माइनस थ्री, वाई की वैल्यू क्या निकाली माइनस वन। सो यहाँ पर एट दिया हुआ है, बराबर है, ये लेफ्ट हैंड साइड है, ये राइट हैंड साइड है, तो हम लोग पहले लेफ्ट हैंड साइड कंसीडर करेंगे और उसका आंसर राइट हैंड साइड के जितना आता है कि नहीं आता ये चेक करेंगे। कौन सा है ये आंसर आने के बाद ये करेक्ट है कि नहीं, इसलिए five into one five minus minus three into minus one three. So हमारा आंसर क्या आ गया एट। देखो राइट हैंड साइड जो है हमारी वो एट आई और लेफ्ट हैंड साइड भी हमारी एट आ गई, तो हमारे इसका मतलब ये हमारे जो कोऑर्डिनेट्स है वो करेक्ट है। समझे इतना? तो हमें क्या करना है, सिंपली हमें दो इक्वेशन पहले दिए हुए हैं, सो उसमें से एक इक्वेशन में एक वैल्यू हमें इक्वल करनी है। क्या करनी है, इक्वल करनी है। मतलब फाइव एक्स है तो फाइव एक्स नीचे वाली भी आनी चाहिए, उसके बाद हम उसको एडिशन या सब्ट्रैक्शन करके माइनस कर लेंगे, बराबर है। उसके बाद हम x और y की वैल्यू निकालेंगे, ठीक है। वैसे ही अगर हमें x और y की वैल्यू मिल गई अभी, तो x और y की वैल्यू हमारी करेक्ट है कि नहीं है ये चेक करने के लिए क्या करेंगे, कोई भी एक इक्वेशन लेंगे, उसमें left hand side right hand side जो है वो लेफ्ट हैंड साइड आती है कि नहीं ये चेक करेंगे, उसमें x और y की जो आई हुई वैल्यू है वो हम लोग चेक करेंगे, ठीक है। अभी इसका सेकेंड प्रॉब्लम जो सॉल्व एग्जाम्पल में दिया है वो देखते हैं। देखो अब वो क्या है, वो है हमारा three x plus two y is equals to twenty nine और इधर क्या है five x minus y is equals to eighteen, बराबर है। तो देखो अब इन दोनों इक्वेशन को आप थोड़ा सा ऑब्जर्व करो दो मिनट। ट्वेंटी नाइन बराबर है और दूसरा क्या है five x minus two y is equals to eighteen, ठीक है। तो जब हम लोग इसको आ, क्या बोलते हैं ऑब्जर्व करेंगे तो कौन सा नंबर सबसे जल्दी, सॉरी यहाँ पर सिर्फ y है, सो यहाँ पर सिर्फ y है, तो ऑब्जर्व करेंगे तो हमें क्या दिखता है, इस थ्री एक्स को और इस फाइव एक्स को सेम कैसे करेंगे, हमें थ्री एक्स को थ्री एक्स को फाइव टाइम्स मल्टीप्लाई करना होगा तो फिफ्टीन एक्स आएगा और फाइव एक्स को हमें थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करना करना होगा तभी ये फिफ्टीन एक्स आएगा, मतलब दोनों इक्वेशन को हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। लेकिन यही अगर y की टर्म लेंगे हम, देखो यहाँ पर टू वाई है, क्या है टू वाई और यहाँ पर माइनस वाई है, तो यहाँ पर अगर टू आया तो ये कट हो जाएंगे डायरेक्ट, प्लस प्लस है यहाँ पर माइनस है तो कट हो जाएंगे। तो हमें सिंपली क्या करना पड़ेगा, इक्वेशन नंबर टू को टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। क्या करेंगे हम लोग, इक्वेशन नंबर टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे। देखो यहाँ पर हमने ये फर्स्ट इक्वेशन लिख लिया, सेकेंड इक्वेशन लिख ली लिख लिया। तो solve now solve the equation by eliminating y, y eliminating के हम हिसाब से करेंगे। सो मल्टीप्लाई की क्या किया हमने, इक्वेशन टू को इक्वेशन नंबर टू को हमने टू से मल्टीप्लाई किया। तो देखो five x minus y is equals to eighteen, इसको अगर हमने टू से मल्टीप्लाई किया तो क्या मिलेगा, Eighteen into two thirty six is equals to two into y two y minus five into five x into two five two ज़ा टेन एक्स बराबर है। तो ये हमें मिलेगा थर्ड इक्वेशन। क्या होगा? थर्ड इक्वेशन। सो यहाँ पर हमने क्या किया है, देखो फाइव एक्स इंटू टू बराबर है माइनस वाई इंटू टू बराबर है, टू से मल्टीप्लाई किया और एटीन इंटू टू, तो हमें क्या मिला? टेन एक्स बराबर है ten x minus two y बराबर है is equals to eighteen into two thirty six. इतना समझ में आ गया। अब देखो दो इक्वेशन हमें एक और इक्वेशन मिला, तो हम क्या करेंगे अभी देखो ten x minus two y is equals to thirty six आया, तो अभी ये इक्वेशन देखो फर्स्ट इक्वेशन और ये देखो थर्ड इक्वेशन, हमें क्या सेम दिख रहा है? टू वाई टू वाई, ठीक है, पर यहाँ पर प्लस टू वाई यहाँ पर माइनस टू वाई, तो यहाँ पर डायरेक्ट कैंसिल हो जाता है। देखो two y is equals to nine twenty nine है और यहाँ पर थ्री एक्स क्या है, नहीं sorry ten x minus two y is equals to thirty six. इस इस इक्वेशन को हम एडिशन करेंगे तो क्या होगा, ऐड करेंगे दोनों को तो देखो डायरेक्ट डायरेक्ट ये कैंसिल हो जाता है, plus two y minus two y और यहाँ पर ten plus three thirteen x बराबर है थर्टीन एक्स, और यहाँ पर कितना आता है, यहाँ पर करो फाइव वन फाइव और सिक्स, सिक्सटी फाइव बराबर है, क्या आया हमारा sixty five. So x is equals to sixty five आया, तो यहाँ पर क्या आया था हम लोगों ने इक्वेशन वन और इक्वेशन थ्री को क्या किया था, ऐड किया था, तो ये हमारा कौन सा इक्वेशन है वन, तो थर्ड क्या आया था ten x ten x minus two y, आपको दिख नहीं रहा होगा शायद तो मैं कलर पेन चेंज कर लेती हूँ। देखो ten x minus two y क्योंकि हमें टू निकालना था, और यहाँ पर हमने किया क्या किया था थर्टी सिक्स। अभी हमने जब इसको कैलकुलेट किया तो क्या मिला सिक्सटी फाइव और यहाँ पर क्या मिला थर्टीन एक्स। समझ में आया। अब देखो x निकालना है सिर्फ, तो x is equal to ये मल्टीप्लिकेशन में है तो इसके नीचे क्या आ जाएगा डिवीजन में, तो सिक्सटी फाइव बाय थर्टीन, और थर्टीन का अगर आपको टेबल आता होगा तो सिक्सटीन फाइव ज़ा thirty five, x is equals to five आएगा, ठीक है। x is equals to कितना आंसर आया फाइव। ओके, अभी क्या करेंगे, अब हमारा और आसान हो जाएगा आंसर। अभी हम x की वैल्यू निकल गई है तो इसको हम y की वैल्यू में पुट कर देंगे, सिंपली y की वैल्यू में पुट कर देंगे। सो कोई भी एक इक्वेशन ले लो, इन्होंने कौन सा इक्वेशन लिया है इक्वेशन वन। सो देखो क्या है equation one, three x plus two y is equals to twenty nine. हमने x की वैल्यू कितनी निकाली फाइव, सो हम x की जगह क्या रख देंगे five plus two y is equals to twenty nine बराबर है three into five fifteen is plus two y is equals to twenty nine. So two y is equals to twenty nine, ये एडिशन में है तो ये इस साइड में आएगा तो क्या होगा मल्टीप्लिके डिवीजन में, सॉरी सब्ट्रैक्शन में। सो ट्वेंटी नाइन माइनस, अगर हमने ट्वेंटी नाइन माइनस फिफ्टीन किया तो हमें कितना मिलता है, कितनी वैल्यू आती है हमारी, हमारी वैल्यू आती है four one fourteen. So two y is equals to fourteen, कितना आता है two y is equals to fourteen. Then y, y की वैल्यू निकालनी है, ये सिर्फ मल्टीप्लिकेशन में है तो ये नीचे आ जाएगा डिवीजन में। So fourteen by two is equals to seven. So y की वैल्यू कितनी आती है हमारी सेवन। तो यहाँ पर क्या पुट करेंगे, हमने क्या किया, थ्री इंटू एक्स की वैल्यू कितनी रखी हम लोगों ने अभी five. So three into five fifteen बराबर है। सो ये फिफ्टीन इस साइड पर आएगा तो ट्वेंटी नाइन माइनस फिफ्टीन बराबर है। सो फिफ्टीन किया तो कितना आया फोर्टीन, तो फोर्टीन को अगर हमने सेवन से ये डिवाइड किया तो कितना आता है सेवन। तो हमारा फर्स्ट कोऑर्डिनेट कितना आया, एक्स फाइव आया और वाई कितना आया सेवन। तो समझ में आ गया होगा ये आपको। आप इसकी प्रैक्टिस करो, आप मेरे साथ ही आप भी बैठो सॉल्व करने और आपको भी इसको प्रैक्टिस करनी होगी, तभी आपको ये कैलकुलेशन में आएगा। और हमारा पूरा लेसन इसी पर बेस होने के कारण आपको ये समझना भी ज़रूरी है। अगर नहीं समझ में आता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में पूछिए, ताकि हम इस पर डाउट क्लास रख के आपको और समझा सकें। देन हमारा थर्ड आखिरी दिया है आपके सॉल्व एग्जाम्पल में, उसके बाद आपकी प्रैक्टिस सेट शुरू हो, शुरू हो जाती है। सो देखो अब इसमें क्या है, दो इक्वेशन दिए हुए हैं अगेन। देखो fifteen x plus seventeen y is equal to twenty one और seventeen x plus fifteen y is equal to eleven. अब यहाँ पर क्या है, दोनों के जो कोएफिशिएंट है वो अल्टरनेट दी है। अगर फिफ्टीन एक्स और नीचे भी फिफ्टीन एक्स होता तो हम डायरेक्ट सब्ट्रैक्शन करके कट कर देते, लेकिन यहाँ पर अलग अलग है तो हम क्या करेंगे, सिंपली हम दोनों इक्वेशन को ऐड करेंगे। क्या करेंगे, सबसे पहले हमारा काम क्या होगा, दोनों इक्वेशन को हम ऐड कर देंगे। तो देखो क्या आया हमारे ऐड करने के बाद क्या आ गया, देखो यहाँ पर थर्टी टू एक्स, ये हमारा थर्ड इक्वेशन मिल गया। कौन सा, थर्ड इक्वेशन। पर इसमें अगर आप देखोगे तो यहाँ पर थर्टी टू है, यहाँ पर भी थर्टी टू, यहाँ पर भी थर्टी टू। सो हम थर्टी टू को कॉमन निकाल लेंगे और हम लोग x plus y is equals to thirty two बराबर है। तो अगर हमने ये थर्टी टू को इस डिवीजन में लेके आए, आए तो क्या मिलेगा हमें, x plus y is equals to thirty two by thirty two, और ये कट हो जाएगा तो हमें आंसर क्या मिला, equation x plus y is equals to one. तो ये होगा आपका थर्ड इक्वेशन। ये देखो यहाँ पर किया है हमने थर्टी टू से डिवाइड किया, देखो हम इन्होंने डायरेक्ट दे दिया है, हम लोग जो थर्ड इक्वेशन आया हमारा उसको डायरेक्ट इन लोगों ने कितने थर्टी टू से डिवाइड कर दिया। तो क्या होगा इनके हिसाब से thirty two by thirty two x plus thirty two by thirty two y plus thirty two by thirty two. So thirty two thirty two cancel, बराबर है। सो हमें x plus y is equals to one मिला हमें, ठीक है। ये हमारा होगा थर्ड इक्वेशन। अब आप फर्स्ट इक्वेशन और फर्स्ट सेकेंड थर्ड और ये वाला इक्वेशन को ऑब्जर्व करो, क्या है, x plus y is equals to one मिला। अभी हमने यहाँ पर क्या किया था, एडिशन किया था, यहाँ पर हम लोग सब्ट्रैक्ट करके देखते हैं। देखो एक minute, just give me one minute. देखो अभी क्या है ये, ये देखो अभी हम इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या होगा, fifteen x plus seventeen y is equals to twenty one, और ये क्या है, seventeen x plus fifteen y is equals to eleven. तो हम इसका क्या कर रहे हैं, सब्ट्रैक्शन कर रहे हैं। यहाँ पर क्या किया था हमने, एडिशन किया था। तो जब भी हम सब्ट्रैक्शन करते हैं तो जो लास्ट वाला इक्वेशन हम लिखते हैं, मतलब सेकेंड वाला जो इक्वेशन हम लोग लिखते हैं, फर्स्ट वाला ये होता है, तो ये जो हम सेकेंड वाला लिखते हैं उसमें जो साइन होता है, मतलब सेवेंटीन एक्स क्या है, सेवेंटीन के सामने कौन सा आ, अपना ये है साइन है पॉजिटिव। तो जब भी हम सब्ट्रैक्ट करते हैं उसके सामने वाला साइन चेंज होता है, चेंज हो जाता है। देखो प्लस था तो माइनस हुआ, यहाँ पर फिफ्टीन के सामने प्लस था तो माइनस हुआ, या इलेवन के सामने भी प्लस था तो क्या हो गया, माइनस हो गया। अगर माइनस होता तो ये साइन प्लस होता, ठीक है। ये हम ऊपर वाले इक्वेशन के लिए नहीं कर रहे हैं, ये हम जो नीचे वाला इक्वेशन है सेकेंड नंबर का, उसके लिए सिर्फ ये कंडीशन हमारी अवेलेबल है। अगर हम सब्ट्रैक्ट करते हैं तो ये सारे साइन चेंज हो जाते हैं। तो हमें क्या फिर अगेन क्या मिला, minus two x plus two y is equals to ten मिला, बराबर है। तो देखो यहाँ पर भी टू है, यहाँ पर भी टू है, और ये भी टू का मल्टीपल है, मतलब यहाँ पर भी टू का डिवीजन होता है। तो हमने क्या किया, डिवाइडिंग इक्वेशन बाय टू, हम इस इक्वेशन को टू से डिवाइड कर देंगे। सो हमें ये क्या मिला, टू टू कैंसिल, ये भी टू टू कैंसिल, और ये टू फाइव ज़ा ओके टेन। सो हमें आंसर क्या मिला, x plus y is equals to five. So ये इक्वेशन मिला, ये यहाँ से हमें थर्ड इक्वेशन मिला था। देखो यहाँ से हमें थर्ड इक्वेशन थर्ड इक्वेशन मिला था, यहाँ से यहाँ पर हमें फोर्थ इक्वेशन मिला, फर्स्ट और सेकंड हमें दिए हुए हैं। तो अभी और एक आपको मेथड करनी है इसमें, एक और कौन सी मेथड करनी है यहाँ पर, अभी जो हमें थर्ड और फोर्थ इक्वेशन मिला इसको देखो, अभी क्या मिला, एक x plus y is equals to one और दूसरा क्या मिला, minus x plus y is equals to five. देखो यहाँ पर हमने हमें सब्ट्रैक्शन करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि यहाँ पर प्लस एक्स और माइनस एक्स दोनों के एडिशन हमने की तो साइन चेंज नहीं होते हैं, तो यहाँ पर डायरेक्ट डायरेक्ट कैंसिल हो जाता है, प्लस एक्स प्लस एक्स और यहाँ पर plus y plus y two y, और यहाँ पर one plus six one plus five six. So y is equals to क्या मिलेगा, सिक्स बाय टू, तो टू थ्री ज़ा बराबर है। तो y हमें कितना मिला, थ्री मिला, बराबर है। देन हम इस y को किसी भी एक इक्वेशन में पुट कर देंगे, जो छोटा होगा कैलकुलेशन के लिए हम हमेशा उसमें पुट कर देंगे। तो देखो यहाँ पर इन्होंने थर्ड इक्वेशन लिया है। थर्ड इक्वेशन क्या है, x plus y is equals to one. So x की y की वैल्यू क्या आई हमारा, तीन आई। So x plus three is equals to one. So x is equals to one minus three बराबर है, वन माइनस थ्री क्या मिला, माइनस टू। तो हमारा x की वैल्यू क्या आ गई, माइनस टू। तो ये हो गया आपका आंसर, ठीक है। एक बार एक बार इस इक्वे, इक्वेशंस को देख लो एक बार, क्योंकि यहाँ पर हमें डायरेक्ट डायरेक्ट कैंसिल करने को लिए नहीं मिलता। हमें पहले हमने एडिशन किया, देन हमें उसका सब्ट्रैक्शन किया, एडिशन से जो इक्वेशन आया हमारा और सब्ट्रैक्शन से जो इक्वेशन आया उसको हमने ऐड किया और उसके बाद हमें y की वैल्यू मिली और देन हमने x की वैल्यू निकाली, समझे। अब आप हम इससे रिलेटेड सारे क्वेश्चंस practice set 1 में करेंगे जो हमारे नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, ठीक है। आप लोग इसकी प्रैक्टिस करके आओ एक बार, और अगर आपको इसमें डाउट होगा तो पूछो, ठीक है। ये सारे एग्जाम्पल उसी से रिलेटेड है, साइमल्टेनियस Linear equation. सो अभी हम नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं विथ practice set 1.1, ओके। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो please like, share and subscribe the channel. Thank you.